तो क्या नीतीश कुमार का दिल फिर से टूटने वाला है? क्योंकि जिस तरीके से नीतीश कुमार ने बताया था कि मैं जिन जिन लोगों को आगे बढ़ाता हूं वो लोग मेरा दिल तोड़ देते हैं, मुझे बहुत तकलीफ होती है और अब इसीलिए मैं किसी पर भरोसा करना नहीं चाहता हूं। बीते कुछ दिन पहले ही नीतीश कुमार ने यह कहा था कि मेरा दिल टूट गया, मैंने बहुत सारे लोगों पर भरोसा जताया और वो लोग मुझे छोड़कर चले गए, मैं उन्हें आगे बढ़ा रहा था और वो मुझे पीछे धकेल कर चले गए, इसलिए अब मुझे किसी के ऊपर भरोसा नहीं है। और अब JDU के तमाम नेताओं से पूछा जा रहा है कि क्या आप नीतीश कुमार को धोखा देने वाले हैं? आपके बारे में ये खबर चल रही है कि आप भाजपा के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, तो उस पर उनका जवाब ये आता है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। किससे सवाल किया गया है, क्या जवाब आया है, वो हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आते हैं खबर पर कि क्या है खबर, किस तरीके से जब JDU के एक नेता से सवाल किया गया कि क्या आप नीतीश कुमार को छोड़ देंगे, क्या आप भाजपा के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, तो उस नेता का जवाब आया कि बिल्कुल नहीं, मैं नीतीश कुमार का बेहद करीबी हूं और इसीलिए ये अफवाह फैलाई जा रही है कि लोग मेरे ऊपर शक करे, नीतीश कुमार मेरे ऊपर शक करे, लेकिन नीतीश कुमार ने मुझसे कह दिया है कि तुम्हारे बारे में कोई कितना भी अफवाह फैला दे, मैं विश्वास करने वाला नहीं हूं। नीतीश कुमार के सबसे चहेते आदमी अशोक चौधरी के बारे में अफवाह फैला। अफवाह क्या, खबर में सच्चाई तो थी कि अशोक चौधरी भाजपा के संपर्क में है और JDU अगर उन्हें लोकसभा का टिकट नहीं देता है जमुई से, तो वो भाजपा के टिकट पर जमुई से चुनाव लड़ लेंगे। सम्राट चौधरी से लगभग बात हो चुकी थी और अमित शाह भी इस पर हामी भर चुके थे, क्योंकि चिराग पासवान जमुई सीट छोड़ने वाले हैं और अशोक चौधरी लगातार वहां से तैयारी कर रहे हैं। तो अशोक चौधरी ने सोचा कि अगर JDU मुझे भाव नहीं देती है तो मैं भाजपा के टिकट पर वहां से चुनाव लड़ लूंगा और मोदी के नाम पर जीत भी जाऊंगा, क्योंकि चिराग पासवान लगातार दो बार मोदी के नाम पर ही जीते हैं। 2014 में पहली बार वहां से सांसद बने, 2019 में बने और अब चिराग पासवान के बारे में ये खबर आ रही है कि वो जमुई सीट छोड़ देंगे। तो जब जमुई सीट चिराग पासवान छोड़ेंगे तो अशोक चौधरी वहां से चुनाव लड़ेंगे और अशोक चौधरी पूरी तरीके से तैयारी कर रहे हैं। नीतीश कुमार का अब आशीर्वाद भी मिल चुका है अशोक चौधरी को। अशोक चौधरी अभी एमएलसी हैं और भवन निर्माण विभाग के मंत्री हैं। इसके पहले वो कांग्रेस में थे, शिक्षा विभाग को भी उन्होंने संभाल रखा है और उसके पहले कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष के पद पर भी थे, लेकिन कांग्रेस से रिश्ता नाता तोड़कर वो नीतीश कुमार के साथ आए और अब लगातार नीतीश कुमार के साथ ही हैं और अब कह रहे हैं कि मैं नीतीश कुमार के शहीदी जत्था में रहता हूं, इसीलिए लोग कहते हैं कि अशोक चौधरी को बदनाम कर दो और ताकि अशोक चौधरी और नीतीश कुमार का रिश्ता जो है वो खराब हो जाए। आप अगर गौर से देखिएगा तो नीतीश कुमार जहां जहां जाते हैं वहां वहां अशोक चौधरी, विजय चौधरी और संजय झा, ये तीन नेता उनके साथ हमेशा रहते हैं और ये तीन नेता हमेशा बदनाम भी रहते हैं कि नीतीश कुमार इन्हीं लोगों की बात मानते हैं और इन्हीं लोगों की बात मानने की वजह से JDU में टूट हो रहा है। उपेंद्र कुशवाहा ने JDU जब छोड़ा तो इन्हीं तीन नेताओं पर उन्होंने इशारा भी किया कि नीतीश कुमार अपने किचन कैबिनेट में ही उलझ कर रह जा रहे हैं। किचन कैबिनेट मतलब कि ये जो लोग हैं, तीन लोग, ये उन्हें बहला फुसला कर वहीं पर रख ले रहे हैं, कहीं बाहर जाने ही नहीं दे रहे हैं, बाहर सोचने ही नहीं दे रहे हैं। जब तक ये तीन नेता उनके साथ रहेंगे JDU का विकास नहीं होगा, ऐसा उपेंद्र कुशवाहा ने इशारा कर दिया था और कहा भी था। उपेंद्र कुशवाहा अशोक चौधरी पर लगातार टिप्पणी कर रहे थे और अशोक चौधरी ने उपेंद्र कुशवाहा के बारे में यह भी कहा था कि जो भाड़ेदार होता है, यानी जो भाड़ा पर घर में रहता है, वो मालिक थोड़े रहता है घर का, यानी उपेंद्र कुशवाहा JDU के मालिक नहीं है। उसके बाद खूब बहस हुई थी। उपेंद्र कुशवाहा ने भी अशोक चौधरी को कहा था कि आप भी भाड़ेदार हैं, लेकिन अशोक चौधरी ने कहा कि नहीं, मालिक से मेरा डायरेक्ट संपर्क है, इसलिए हम भाड़ेदार नहीं है। यानी नीतीश कुमार से बहुत अच्छा संपर्क है अशोक चौधरी का और शायद इसीलिए भाजपा ये प्लान बनाई कि नीतीश कुमार को अगर तोड़ना है तो अशोक चौधरी को बदनाम कर दो, और अशोक चौधरी जब बदनाम हो जाएंगे तो अशोक चौधरी को ये लगेगा कि जब बदनाम हो ही गए तो चलो अब भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ ही लेते हैं, और जब भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे तो नीतीश कुमार वहीं पर टूट जाएंगे कि अब मुझे किसी के ऊपर भरोसा नहीं है, चार पहले ही धोखा दे गए थे, पांचवा ये धोखा दे दिया, अब किसी पर भरोसा नहीं करना है, नहीं तो छठा धोखा दे देगा और उसके बाद JDU कमजोर हो जाएगी और नीतीश कुमार की पार्टी पूरी तरीके से टूट जाएगी। भाजपा का ये प्लान था, सम्राट चौधरी का भी ये प्लान था। अमित शाह ने सम्राट चौधरी को ये प्लान बताया था कि JDU को अगर कमजोर करना है तो JDU के तमाम नेताओं को बदनाम करो, नीतीश कुमार की नजरों से गिराओ ताकि JDU टूट जाए। लेकिन ये प्लान अब भाजपा का सफल होते हुए नजर नहीं आ रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि क्या वाकई में अशोक चौधरी भाजपा के संपर्क में थे, सम्राट चौधरी से बातचीत कर रहे थे कि ऐसे ही अफवाह फैलाई गई है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।